आज आपके साथ हम कोई नॉर्मल रेसिपी नहीं शेयर करने वाले हैं, थोड़ी सी डिफरेंट है, हेल्दी है, बहुत ज़्यादा यूनिक भी है और बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है। बहुत ही फुली फुली, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगी। आप इसको एक से दो दिन भी रखकर खा सकते हैं। तो देर किस बात की, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये रेसिपी हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी क्योंकि ये थोड़ी सी डिफरेंट भी है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने एक कप जो महुआ लिया हुआ है, इसको हमने दो से तीन घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। तो हमारे यूपी में इसको महुआ ही बोलते हैं, वैसे इसका एक ही नाम मुझे पता है, सभी जगह ज़्यादातर इसको महुआ ही बोला जाता है। अगर आपको कोई और नाम पता हो तो बताइएगा। तो यहाँ पर हमने एक कप महुआ लिया था, जिसको साफ़ करने के बाद इसको दो घंटे के लिए भिगो कर रखा था और ये काफ़ी अच्छे से फूल चुका है, देख सकते हैं आप। तो इसे क्या करना है, मिक्सी के जार में डालना है और हाँ, इसमें पानी हमें बिल्कुल नहीं डालना होता है क्योंकि यह पानी में भीगा हुआ होता है तो काफ़ी ये फूला भी है, ये देखिए, और थोड़ा बहुत पानी तो इसमें है ही। तो चलिए अब इसको हम एकदम फाइन स्मूथ इसका हम पेस्ट बना लेते हैं। और ये महुआ देखिए काफ़ी अच्छे से इसको हमने पीस लिया है, एकदम इसका स्मूथ सा पेस्ट बन गया है और हमने इसमें पानी थोड़ा सा भी नहीं डाला है, तो पानी आपको इसमें बिल्कुल नहीं डालना है। और ये देखिए महुआ जिस में हमने भिगोया हुआ था ना, तो उसमें थोड़ा बहुत पानी इस बर्तन में रह गया है, तो इसे हमें फेंकना नहीं है, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो इसको हम बाद में इस्तेमाल में ले लेंगे। तो महुआ हमारा पिस चुका है, एक बड़े से इसको बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि सारी चीज़ें मिलाने में काफ़ी आसानी हो जाए ना। तो अब इसमें ऐड करना है गेहूं का आटा। तो गेहूं का आटा एक साथ बहुत सारा नहीं डालना है, तो अभी हम इसमें केवल एक कप गेहूं का आटा डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे महुए के साथ। थोड़ी सी इसमें हम सौंफ डाल देते हैं एक चम्मच के जितना, इससे ना बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आता है सौंफ का। आप नहीं पसंद करते हैं तो बिल्कुल स्किप कीजिएगा। और अब इसे हम अच्छे से मिला देते हैं। पानी हमें इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। हाँ, अगर आप इसमें गेहूं का आटा जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तब आपको पानी डालना पड़ सकता है और फिर इसका जो टेस्ट है ना वो उतना अच्छा भी नहीं आएगा अगर आटा इसमें ज़्यादा हो जाएगा तो। तो देखिए अब महुआ देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है, लेकिन अभी आपको आटा बहुत ही कम दिख रहा होगा ना, तो इसमें थोड़ा आटा हम और ऐड करेंगे। तो एक कप के जितना आटा हमने इसमें और डाल दिया है और अब इसको हम मिक्स करेंगे। हमने इसमें पानी एक चम्मच भी नहीं डाला है, महुआ जितना गीला था उसी की वजह से सारा आटा जो डो फॉर्म में आ चुका है, ये देखिए। तो बहुत ही इसका सॉफ्ट डो हमें लगाना है। आटा हमारा लग चुका है, दस मिनट के लिए इसको रेस्ट देते हैं ताकि ये थोड़ा सा फूल जाए। उसके बाद जब हम बनाएंगे ना तो बहुत ही गजब का, बहुत ही सॉफ्ट हमारी पूरियां बनकर तैयार होंगी।
तो 10 मिनट हो चुके हैं, अब इसको एक बार हल्का सा हाथों से हम गूंथ कर थोड़ा सा मसल कर चिकना कर लेते हैं। वैसे आपने बहुत तरीके की पूरियाँ पराठे खाए होंगे, एक बार आप ये महुए की पूरियाँ बना कर देखिएगा, आप इसके फ़ैन हो जाएँगे। इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है और जो महुआ है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी है, तो इसको तो अक्सर लोग घर में नहीं बनाते हैं ना, तो कभी-कभी कुछ हेल्दी चीज़ें बनाना थोड़ी सी डिफरेंट भी होती हैं तो बनता ही है। और ये रेसिपी सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो अब इसकी हम छोटी-छोटी सी लोइयाँ बना लेते हैं, जितनी बड़ी पूरियाँ आपको बनानी हो, और थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इसको हम बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा आटा लगाने की भी इसमें ज़रूरत नहीं होती है, तो आप थोड़ा-थोड़ा सा ही आटा लगाइएगा और इस तरीके से पूरियों को बना लेना है। तो पूरियाँ आपको जितनी छोटी बड़ी बनानी हो उस हिसाब से आप इसको बना सकते हैं। और हाँ, बहुत ज़्यादा इसे मोटा नहीं रखना है, पतली पतली सी बनाइएगा, बहुत ही अच्छे से फूलती हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लगती हैं खाने में। आप इसको सर्दियों के मौसम में ज़रूर बनाकर खाइएगा, बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है, महुआ काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है और ये पूरियाँ भी बहुत ही टेस्टी लगती हैं, क्योंकि जो महुआ होता है वो थोड़ा मीठा होता है ना, तो इन पूड़ियों में थोड़ी मिठास होती ही है। तो तेल को पहले अच्छा गर्म कर लें और हाँ, इन पूरियों को हमें हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। तो आराम से आप इसको फ्राई कीजिए, सारी की सारी पूड़ियाँ फूलेंगी, कोई भी ऐसी नहीं है जो नहीं फूलेंगी और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। सच में एक बार आप बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपने कभी खाया होगा तो आपको पता होगा कि कितनी ज़्यादा ये टेस्टी लगती हैं और नहीं बनाया है ना तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जो महुआ है आपको ऑनलाइन भी मिल जाता है, तो आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं या फिर ऑफलाइन भी आप किराने के शॉप से ले सकते हैं। तो सारी पूरियों को हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे तेल में। और ये देखिए बहुत ही प्यारा सा इसमें कलर आ चुका है, बहुत ही क्रिस्पी लगती हैं खाने में और अंदर से इतनी सॉफ्ट होती हैं ना कि आप इसको दो दिन भी रखेंगे तो भी ये थोड़ी सी भी हार्ड नहीं होती हैं। तो सारी पूरियों को हमें इसी तरीके से बना लेना है और आप इसे बनाकर बच्चों को भी दीजिएगा, इसमें थोड़ी सी मीठापन होता है ना तो बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और ये नॉर्मल पूड़ियों से थोड़ी अलग होती हैं, इसका जो टेस्ट है वो भी अलग होता है। हाँ, आप इसमें आटा ना लिमिट से ज़्यादा नहीं डालिएगा, वरना इसमें अगर आटे का टेस्ट ज़्यादा आएगा, महुए का टेस्ट कम लगेगा ना तो अच्छा भी नहीं लगता है। अगर आप इसको थोड़ा मीठा बनाना चाहते हैं तो आप इसमें पिसी हुई चीनी भी आटा लगाते समय ऐड कर सकते हैं। तो फाइनली हमारी ये पूरियाँ बनकर रेडी हो चुकी हैं, जो कि बहुत ज़्यादा फूली फूली सी हैं, कलर बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो ये लीजिए, लग रहा है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो उम्मीद करते हैं कि आज की रेसिपी आई होगी पसंद आपको। तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए पूड़ियों का टेक्सचर बहुत ही फूली फूली, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट पूड़ियाँ बनती हैं और ये काफ़ी ठंडी हो चुकी हैं। उसके बाद भी आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा बढ़िया लग रही हैं। इसका टेस्ट बहुत ही गजब का होता है। इसके साथ कोई आपको सब्जी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसको सिंपल अचार के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही मस्त लगता है खाने में। तो ये देखिए कितनी ज़्यादा ये सॉफ्ट है ना। तो प्लीज़ ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ट्राई करने के बाद आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम मिलते हैं ऐसी ही बहुत इंटरेस्टिंग और newrecipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।